नमस्तार राधा की रसोई में आपका स्वागत है आज हम आपको बहुत आसान तरीके से और बहुत ज़्यादा टेस्टी भेल पुड़ी बनाना सिखाएंगे अगर आपको हल्का फुल्का भुक में सुस हो रहा हो तो इस तरह से भेल पुड़ी बनाकर आप खा सकते हैं भेल पुड़ी बनाने के लिए मैंने लिया है मुर्मुरा इसको लाई भी बोलते हैं आलू भुजिया रोष्ट किया हुआ मुंफली एक प्याज टमाटर धनिया की पत्ती और पुदिने की पत्ती को बिल्कुल बारिक काट कर ले लिया है काला नमक चाट मसाला कस्मीरी लाल म तंबेटो केज़प तो चलिए भेल पुडी बनाते हैं भेल पुडी बनाने के लिए मैंने लिया है एक बोल उसमें डाल देंगे सबसे पहले ये मुर्मुरा अब हम उसमें डालेंगे' रोष्ट किया हुआ मुंफली आलो भुजिया और अब डालेंगे प्याज टमाटर है आप देख सकते हैं कुछ ही मिंटो में बहुत आसान तरीके से और बहुत कुलती ज्यादा टेस्टी भेल पुड़ी बन कर तयार है आप लोग भी इस रेस्पी को ट्राइ करिए अगर आपको हमारी ये रेस्पी पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए एक बार एक भेल पुड़ी आप भी इस तरह से बना कर किस् झाल झाल